Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So this is Mahesh from J zero five. So आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है और मोटिवेशनल भी है, स्पेशली क्रिकेटर्स लोग के लिए, स्पेशली उन सारे क्रिकेटर्स लोग के लिए जो क्रिकेट के साथ साथ कोई भी बिजनेस करते हैं। तो आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ NK SPORTS के मालिक निवास जी के बारे में, जिन्होंने सिर्फ एक बॉल के बिजनेस से स्टार्ट किया था और आज इनका खुद का एक स्पोर्ट्स का शॉप है। तो आप लोग जमशेदपुर से हो तो आप लोग को ज़रूर पता होगा कि निवास जी एक क्रिकेटर भी है और साथ ही साथ ये एक बिजनेस भी करते हैं Sports Products और स्पोर्ट्स गुड का।
और जैसा कि मैंने आप लोग को बताया कि इन्होंने सिर्फ एक बॉल के बिज़नेस से स्टार्ट किया था क्रिकेट खेलते हुए। और जैसा कि आप देख सकते हो ये बॉल मैंने अभी कुछ दिन पहले हम लोग का मैच हुआ था तो रिसेंटली मैंने ये बॉल ख़रीदा था और ये बॉल भी काफ़ी अच्छा चला था। पूरा मैच कंप्लीट होने के बाद भी काफ़ी अच्छा कंडीशन में था ये बॉल। और जैसा कि आप लोग को पता है कि मैं अपने टीम का कैप्टन भी हूँ और जो भी आप लोग को पता है, जो भी क्रिकेटर्स है कि हर लेदर बॉल का जो मैच होता है उसमें दो न्यू बॉल लगता ही है। तो मैंने अभी तक इनसे अराउंड सौ से डेढ़ सौ बॉल ख़रीद चुका हूँ मैं इनसे अराउंड लास्ट दो तीन साल में। तो आप लोग समझ सकते होंगे कि दो डेढ़ दो सौ बॉल मैंने ख़रीदा है तो इनका बॉल का क्वालिटी काफ़ी अच्छा होता होगा। तो जमशेदपुर में काफ़ी फेमस है निवास जी का बॉल, निवास जी का बॉल काफ़ी ज़्यादा फेमस है। तो रेगुलरली जब भी जमशेदपुर में कोई मैच होता है तो सब इनसे ही बॉल ख़रीदते हैं। तो तो सिर्फ मैंने ही नहीं, काफ़ी क्रिकेटर्स लोग ने अभी तक इनसे बॉल ख़रीदा है। और जो भी क्रिकेटर्स लोग ये वीडियो देख रहे हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आप लोग ने निवास जी से बॉल ख़रीदा है कि नहीं। तो चलिए अब मैं आप लोग को लेके चलता हूँ निवास जी के शॉप में, NK SPORTS जो इनका स्पोर्ट्स का शॉप है, ठीक है। तो काफ़ी मेहनत किया इन्होंने, क्रिकेट खेलते हुए बिज़नेस भी संभाला, बॉल के बिजनेस स्टार्ट किया और आज सब इनके मेहनत का फल है कि आज ये एक स्पोर्ट्स का शॉप खोल पाए। तो चलते हैं NK SPORTS के अंदर। NK SPORTS Baradwari Jamshedpur. तो जैसा कि मैंने बताया बॉल, ये बॉल के स्पेशलिस्ट है, देख सकते हो आप रेड बॉल, तभी मैंने आपको वाइट बॉल दिखाया, ये रेड बॉल देखिए, ये सारा बॉल काफ़ी अच्छा क्वालिटी का है, देख सकते हो आप। Batting gloves, batting pads, whites, pads, balls, spikes, bowling spikes, काफ़ी सारा स्पोर्ट्स का, ऑलमोस्ट स्पोर्ट्स का सारा सामान है इनके शॉप में। आप लोग को कुछ भी चाहिए आप लोग डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हो इनसे, मैंने डिस्क्रिप्शन में सारा डिटेल्स दे दिया है। तो आपको जो भी लेना आप मंगवा सकते हो। अगर आप इनके शॉप में अवेलेबल नहीं है तो उसके बावजूद भी आप इनसे कांटेक्ट करके ऑर्डर कर सकते हो, ये कुछ दिन में ज़रूर मंगा देंगे। तो काफ़ी सारा क्रिकेट का सामान है, स्पोर्ट्स का सामान है इनके शॉप में। देखिए काफ़ी मेहनत करके इन्होंने अपना बिज़नेस आगे बढ़ाया और आज इनका खुद का एक शॉप है NK SPORTS.
काफ़ी फेमस है जमशेदपुर में। देखिए किट बैग हो गया, सारा कुछ, सारा स्पोर्ट्स का आइटम आपको देखिए ये एडिडास का शूज़ हो गया, स्पाइक्स देखिए, काफ़ी अच्छा अच्छा प्रोडक्ट है इनके शॉप में। तो आप लोग को कुछ भी लेना हो, आप लोग क्रिकेटर हो तो आप लोग कुछ भी लेना हो तो आप लोग ले सकते हो इनके शॉप से। और काफ़ी ज़्यादा क्रिकेटर लोग इनसे लेते हैं सामान, आप लोग भी ले सकते हो अगर कोई क्रिकेटर देख रहा है ये वीडियो पहली बार और इनको नहीं जानता है तो। डिस्क्रिप्शन में सारा मैंने डिटेल दे दिया है, इनका कॉन्टैक्ट, इनका एड्रेस, सारा कुछ डायरेक्टली आप देख सकते हो। और ये मैं हूँ और आप देख सकते हो ये जो मैंने वाइट ड्रेस पहना है ये मैंने रिसेंटली इनसे ख़रीदा था। और ये आप देख सकते हो, आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइए कि वाइट ड्रेस कैसा लग रहा है। आप लोग देख सकते हो ड्रेस में NK SPORTS का लोगो है, एनके लिखा हुआ है। और ये मार्केट प्राइस से काफ़ी अच्छा प्राइस लगाते हैं, as compare to market price ये काफ़ी अच्छा डिस्काउंट देते हैं। इनका प्रोडक्ट का क्वालिटी भी अच्छा होता है और प्राइस भी बहुत रीज़नेबल रहता है। आप सेटिस्फाई होंगे इनके प्राइस से। इनका सारा गुड्स, सारा प्रोडक्ट का प्राइस बहुत ही अच्छा रहता है, काफ़ी अच्छा डिस्काउंट देते हैं ये सारे लोगों को। सो आप लोग देख सकते हो। और मैंने इनसे काफ़ी कुछ ख़रीदा अभी तक, मैंने बहुत कुछ ख़रीदा और ऑलमोस्ट इनका सारा प्रोडक्ट से मैं सेटिस्फाइड हूँ। ये बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट प्रोवाइड करते हैं। सो जितने भी क्रिकेटर्स वीडियो देख रहे हैं और जो भी क्रिकेट के साथ कोई बिज़नेस करते हैं तो आप लोग को एक मोटिवेशन ज़रूर मिला होगा। मुझे भी काफ़ी ज़्यादा इंस्पिरेशन मिला इनसे, निवास जी से, क्योंकि मैं खुद एक बिजनेसमैन हूँ क्रिकेट के साथ साथ, और ये भी एक क्रिकेट के साथ साथ छोटा सा बॉल का बिजनेस स्टार्ट किया था और आज इन्होंने एक अपना स्पोर्ट्स का शॉप खोल लिया है। तो काफ़ी मेहनत करके ये आगे बढ़े हैं और मुझको इनसे काफ़ी ज़्यादा इंस्पिरेशन मिलता है। एंड आई होप जितने भी क्रिकेटर्स हैं जो कोई भी बिज़नेस करते हैं उनको भी इनसे एक मोटिवेशन या इंस्पिरेशन ज़रूर मिला होगा। सो गाइज आई होप आप लोग को वीडियो पसंद आया। Thanks for watching the full video. ऐसे ही क्रिकेट से रिलेटेड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको मेरे चैनल पे मिलता है और आगे भी मिलता रहेगा। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करना, वीडियो को शेयर करना। Spread this video among all the cricketers and share this video to all the cricketers of Jamshedpur. Thank you guys, keep supporting me. Thank you so much.